हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है साहित्य ज्योति में। आज मैं RASHMI MISHRA आप सबके लिए डॉक्टर रमेश उपाध्याय जी द्वारा रचित कहानी शाप मुक्ति लेकर आई हूँ। इस कहानी को हम पढ़ेंगे, इसके सारांश को जानेंगे और साथ ही साथ इसी वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर को भी करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, परंतु उससे पहले एक छोटा सा विनम्र निवेदन आप सभी से कि वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आइए देखते हैं। तो रमेश उपाध्याय जी की जो कहानियां हैं वो भारतीय लोगों के जीवन उसके यथार्थ को बताती हैं। शाप मुक्ति कहानी भी एक ऐसी ही कहानी है जिसमें डॉक्टर प्रभात उर्फ मंटू के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं को बताया गया है, बहुत ही प्रभावशाली तरीके से चित्रित किया गया है। जब हम बच्चे होते हैं, बाल्यावस्था में होते हैं, तो बहुत ही अबोध होते हैं और उस दौरान हमसे कभी कुछ ना कुछ गलतियां हो जाती हैं और कई बार उसका प्रभाव हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा पड़ता है। जीवन भर हमें उसका पछतावा भी होता है और ऐसी ही यह कहानी है, ठीक है। और इस कहानी में यही सारी चीज़ें संबंधित हैं डॉक्टर प्रभात के जीवन से। डॉक्टर प्रभात उर्फ मंटू जब छोटा था तो अपने दोस्त बब्बू के साथ एक दिन मैदान में खेलने गया था और वहीं पर दोनों को आक का पौधा मिल गया। इसकी पत्तियां वे तोड़ लेते हैं और उसी समय वहां से एक शिक्षक गुजर रहे थे। उन्होंने बताया कि इन पत्तियों से मत खेलो क्योंकि इन पत्तियों का जो रस होता है, जो दूध होता है, वो बहुत ही चिपचिपा होता है और वह आँख के लिए बहुत हानिकारक होता है। यदि आँख में पड़ जाए तो आँख की रोशनी भी जा सकती है। तो उन्होंने इस बात को समझाया कि वो इसका प्रयोग ना करें, परंतु मंटू जो था वो मास्टर जी द्वारा बताई गई बात को वास्तव में प्रयोग करके देखना चाहता था कि क्या उन्होंने जो बताया है वो सच बताया है या नहीं, सही बताया है या नहीं। इसके लिए वो क्या करता है, एक दिन उसे एक कुत्ते के तीन पिल्ले मिल जाते हैं। उन तीनों के आंख में वह क्या करता है, आंख का जो जहरीला दूध है वह डाल देता है, यह देखने के लिए कि वो अंधे होते हैं या नहीं, और जो पिल्ले होते हैं वो अंधे हो जाते हैं। मंटू की इस हरकत को उसके दोस्त बब्बू ने देख लिया। दोनों ही पिटाई से बचने के उद्देश्य से पहले तो इस घटना के बारे में किसी को नहीं बताते हैं, परंतु अंधे बच्चे जो थे वो दर दर भटक रहे थे, जिसमें से दो बच्चों की जो है मौत हो जाती है। तीसरे पिल्ले को इस तरह मरते हुए ना देखकर जो बब्बू रहता है वो बहुत ही दुखी होता है और जाकर इस घटना के बारे में बता देता है।
पिल्ले का इलाज तो करवाया जाता है, वह बच भी जाता है, लेकिन अंधा रहने के कारण एक दिन बड़े से एक गाड़ी के नीचे आके, पहिए के नीचे आके मर जाता है। इस घटना से मंटू जो होता है वो भीतर ही भीतर बहुत ज़्यादा दुखी होता है और निर्णय लेता है कि वह बड़ा होकर नेत्र चिकित्सक यानी कि डॉक्टर, आंखों का डॉक्टर बनेगा। बड़े होने के बाद बहुत ही बड़ा वो एक आंखों का डॉक्टर बन जाता है, बहुत ही विख्यात, बहुत ही प्रसिद्ध होता है। और एक दिन जो बब्बू की दादी रहती है वह आंखों का इलाज करवाने के लिए ही डॉक्टर प्रभात के पास पहुंचती है। इतने सालों बाद अपने दोस्त से मिलकर मंटू को बहुत प्रसन्नता होती है, लेकिन दादी को यह बात जानकर नफरत होती है कि यह वही मंटू है जिसने बचपन में उन पिल्लों की आंखें फोड़ दी थी। वह पहले तो इलाज करवाने से ही इनकार कर देती है, परंतु जब सब समझाते हैं, मंटू उन्हें समझाता है तो वो तैयार हो जाती है। जो डॉक्टर मंटू यानी कि अब जो डॉक्टर प्रभात है वह माफ़ी मांगता है अपनी गलती के लिए, साथ ही साथ दादी को बताता है अपने पश्चाताप के बारे में, और इसके बाद जो दादी होती है वह इलाज के लिए तैयार हो जाती है। तो दादी इलाज के लिए तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि कई बार बचपन में हमसे अनजाने में कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती है जिसका पश्चाताप हमें जीवन भर रहता है। यहाँ पर जो मंटू है उससे भी बचपन में एक ऐसी घटना हो गई थी जिसका पश्चाताप बड़े होकर एक नेत्र चिकित्सक के रूप में बनकर करता है लोगों को आंखों की रोशनी। आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उसे देखते हैं। सबसे पहले पहला प्रश्न बहुविकल्पी प्रश्न है, शाप मुक्ति किस विधा की रचना है? तो यह एक नाटक तो है नहीं, निबंध भी नहीं है, कविता तो है नहीं। मुख्य रूप से यह मंटू और बब्बू की कहानी है और इसमें मुख्य पात्र जो है वो मंटू है, इसलिए इसका जो सही उत्तर है जो है वो आपका कहानी होगा। ठीक, ये दूसरा प्रश्न देखते हैं। डॉक्टर प्रभात के बचपन का क्या नाम था? चार विकल्प हैं, चिंटू, बब्बू, मंटू, ढब्बू। इसका जो सही उत्तर है वो है ग, मंटू। और जो मंटू का दोस्त था वो था बब्बू। ध्यान रखिएगा कि डॉक्टर प्रभात किसका नाम है? डॉक्टर प्रभात है मंटू का नाम। तीसरा प्रश्न, डॉक्टर प्रभात किसके डॉक्टर थे? दांतों के, हृदय के, हड्डी के या आंखों के? तो इसका सही उत्तर है ग, आंखों के। चौथा प्रश्न, डॉक्टर प्रभात के पास बब्बू किसका इलाज कराने आया था, यानी अपने साथ किसको लेकर आया था? इसके चार विकल्प देखिए, अपनी माँ का, पहला तो अपनी नानी का, दूसरा अपनी दादी का, तीसरा अपनी माँ का और चौथा अपनी बहन का। इसका जो सही उत्तर है वो है ख नंबर, अपनी दादी का। जो बब्बू है वो अपनी दादी का इलाज कराने के लिए डॉक्टर प्रभात के पास आया था। पांचवा नंबर प्रश्न, दादी किसके समझाने पर इलाज करवाने के लिए तैयार हुआ?
बब्बू के, डॉक्टर भरत के, परिवार वालों के या मंटू के? तो बब्बू के नहीं होगा, डॉक्टर प्रभात के भी नहीं होगा, परिवार वालों के भी नहीं होगा। जो घ नंबर प्रश्न है डॉक्टर मंटू, ठीक है, मंटू जो कि डॉक्टर प्रभात के बचपन का नाम है, मंटू के समझाने पर वो जो है वो इलाज करवाने के लिए तैयार हो जाती हैं। अब उत्तरीय प्रश्न देखते हैं, आइए। डॉक्टर प्रभात के पास दादी क्यों गई? उत्तर देखिए, डॉक्टर प्रभात के पास दादी अपनी आंखों का इलाज करवाने गई थी। दूसरा प्रश्न, डॉक्टर प्रभात किस प्रकार के डॉक्टर थे? उत्तर, डॉक्टर प्रभात नेत्र चिकित्सक यानी आंखों के डॉक्टर थे। तीसरा, डॉक्टर प्रभात कहाँ के रहने वाले थे? उत्तर, डॉक्टर प्रभात इलाहाबाद के रहने वाले थे। इलाहाबाद जब जिसका अब आधुनिक नाम क्या है आपको पता ही होगा बच्चों, प्रयागराज है ना। इलाहाबाद का आधुनिक नाम प्रयागराज है ना। तो चौथा प्रश्न, दादी डॉक्टर प्रभात के पास क्यों नहीं जाना चाहती थी, क्यों अपने आंखों का इलाज नहीं करवाना चाहती थी? तो देखिए, दादी के अनुसार डॉक्टर प्रभात ने बचपन में 3 पिल्लों की आंखें आंख के दूध से फोड़ दी थी, इसी कारण वह उससे रुष्ट थी, गुस्सा थी और डॉक्टर प्रभात के पास नहीं जाना चाहती थी। पांचवा प्रश्न, मंटू कौन था? तो देखिए, मंटू जो है वह डॉक्टर प्रभात के ही बचपन का नाम था। मंटू वही लड़का था जिसने बचपन में 3 पिल्लों को अंधा बना दिया था। उनके आंखों में आंख का रस, आंख एक प्रकार का पेड़ होता है, उसका दूध होता है, वो डाल दिया गया था। बोधमूलक प्रश्न देखते हैं, आइए। पहला प्रश्न, बब्बू मंटू के पाप का भेद क्यों खोल दिया, यानी क्यों जो है बब्बू वो सबको जाके बता देता है? तो उत्तर देखिए, मंटू की हरकत से कुत्तों के तीनों पिल्लों की आंखों की रोशनी चली गई थी, दोनों पिल्लों की मौत हो गई थी और तीसरे को असहनीय दर्द जो है वो बब्बू को बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए उसने तीसरे पिल्ले की जान बचाने के लिए ही मंटू के पाप का भेद यानी मंटू ने जो कार्य किया था उसके बारे में सबको बता दिया। दूसरा प्रश्न, डॉक्टर प्रभात ने बचपन में किए गए पाप का प्रायश्चित किस प्रकार किया? उत्तर देखिए, डॉक्टर प्रभात उर्फ मंटू को अपने बचपन में किए गए कार्यों का पछतावा हुआ और उसने निर्णय लिया कि वह बड़े होकर आंखों का डॉक्टर बनेगा। लोगों की आंखों को फिर से ठीक करके उसमें नई रोशनी देकर उसने अपने पाप का प्रायश्चित करता था, पाप का प्रायश्चित किया।
अच्छा, ये एक प्रश्न देखिए, थोड़ा बड़ा प्रश्न है। बड़ा इसलिए है क्योंकि इसमें कहानी का सारांश पूछा गया है। जब भी सारांश पूछा जाएगा उत्तर थोड़ा बड़ा होगा ही, इसीलिए कई बच्चे ये कमेंट करने लगते हैं कि मैम उत्तर बहुत बड़ा है, उत्तर बहुत बड़ा है, लेकिन कुछ उत्तर थोड़े बड़े होते ही हैं, आप उनको बहुत ज़्यादा छोटा नहीं कर सकते हैं। तो देखिए शाप मुक्ति कहानी का सारांश। मंटू और बब्बू जो थे वो दोनों दोस्त थे, मित्र थे। दोनों को एक दिन पता चलता है कि आँख के दूध को आंखों में डालने से आंखें अंधी हो जाती हैं। इसी बात को परखने के लिए, समझने के लिए मंटू जो है उसने कुत्ते के तीनों पिल्लों के आंखों में आंख का दूध डाल दिया, जिससे वे अंधे हो गए। दर दर भटकने के बाद दो पिल्लों की तो मौत हो जाती है, जबकि एक तीसरे को बचाने के लिए जो बब्बू रहता है वो मंटू के बारे में सबको बता देता है। मंटू को पछतावा होता है और वह निर्णय लेता है कि वह आंखों का डॉक्टर बन लोगों की आंखों का इलाज करेगा, उन्हें ठीक कर देगा। वर्षों के बाद एक दिन बब्बू जो रहता है वो अपनी दादी को डॉक्टर प्रभात के पास इलाज करवाने के लिए ले आता है। बाद में पता चलता है कि बचपन का दोस्त है मंटू ही जो है वो प्रभात है। यह जानने के बाद दादी जो है कुत्तों की आंख फोड़ने वाले बदमाश लड़के मंटू की याद आ गई और उसने डॉक्टर प्रभात से इलाज कराने से मना कर दिया। बाद में खुद डॉक्टर प्रभात उर्फ मंटू जो रहता है वो दादी के घर जाकर उनको समझाता है और अपने पछतावे और प्रायश्चित के बारे में बताता है, और इसके बाद जो दादी है वो इलाज कराने के लिए तैयार हो जाती है। तो ये इस कहानी का सारांश है जिसे आपको समझना है। और उसके बाद चौथा नंबर प्रश्न, शाप मुक्ति कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? उत्तर देखिए, बचपन की अबोध अवस्था में हमसे कुछ ना कुछ गलतियां हो जाती हैं, लेकिन उन्हें समझकर पछतावा करना और प्रायश्चित करने के लिए महान कार्य करने का साहस रखना, यही हमारे जीवन का उद्देश्य होना चाहिए। और यही इस कहानी का जो है वो मूल शिक्षा भी है, मूल उद्देश्य भी है। पांचवा प्रश्न, ये कहानी की पंक्ति दी गई है कि चेहरा किसी दुखदाई स्मृति से काला हो गया। स्मृति यानी याद। का प्रश्न देखिए, किसका चेहरा दुखदाई स्मृति से काला हो गया था? उत्तर, डॉक्टर प्रभात उर्फ मंटू का चेहरा दुखदाई स्मृति से काला हो गया। दूसरा प्रश्न, वह दुखदाई स्मृति क्या है? उत्तर देखिए, बचपन की अबोध अवस्था में डॉक्टर प्रभात ने कौतूहल यानी जानने की इच्छा को शांत करने के लिए उसने क्या किया, कुत्ते के तीनों पिल्लों के आंखों में आंख का दूध डाल दिया। उसके इस कृत्य यानी उस काम के कारण पिल्लों की मृत्यु हो गई, जिसका जिम्मेदार जो था वो मंटू था। और इसी बात को याद करके उसकी जो है ना उसका मन भर आता है, तो यह बात याद आ जाती है कि उसके कारण ही तीनों पिल्लों की मौत हुई थी। आइए अब भाषा बोध के प्रश्न देखते हैं।
देखिए एक शब्द है बचपन। इस बचपन में बच शब्द में, ठीक है, बच शब्द में पन प्रत्यय लगाकर बचपन शब्द बना है। यहाँ पर भी जितने शब्द दिए गए हैं ये सारे, इनमें पन प्रत्यय, हमको प्रत्यय हमेशा पीछे लगता है, ध्यान रखिएगा, लगाकर भाववाचक संज्ञा बनानी है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले लड़का है, अगर हम इसमें पन प्रत्यय लगाएं तो क्या बन जाएगा? लड़क पन। ठीक है, अजनबी, अगर इसमें हम पन प्रत्यय लगा दें तो क्या बन जाएगा? अजनबी पन, अजनबी पन। तीसरा शब्द है अंधा, पन प्रत्यय लगाने पर बनेगा अंधापन। ठीक है, चौथा शब्द अपना, पन प्रत्यय लगाइएगा तो अपना पन। ठीक है, अब इसके बाद दूसरा देखिए, निम्नलिखित क्रियाओं, यहाँ पर कुछ क्रियाएं दी गई हैं कि प्रथम और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखना है। यानी पढ़ना क्रिया है, उसमें प्रथम प्रेरणार्थक है पढ़ाना और दूसरा है पढ़वाना, यानी ना प्रत्यय लगाया गया है और वाना प्रत्यय लगाया गया है। इसमें भी हमें ऐसे ही करना है। तो चलना में चलना प्रत्यय है, तो चलना में आप पहला प्रथम प्रेरणार्थक क्या होगा? चलाना, और दूसरा चलवाना। ठीक है, इसके बाद रंगना, रंगना का रंगाना और उसके बाद रंगवाना। इसके बाद लिखना का लिखाना, लिखवाना। आइए आगे देखते हैं। किसी वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया के साथ स्थापित हो या स्पष्ट हो उसे हम कारक कहते हैं। यानी संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया के साथ जो स्थापित करता है उसे ही हम कारक कहते हैं। आपको पता है कारक के 8 विभक्ति चिन्ह होते हैं, यहाँ पर हमें उन्हीं विभक्ति चिन्हों को बताना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले डॉक्टर प्रभात ने कोई उत्तर नहीं दिया, तो इसमें कौन सा विभक्ति चिन्ह है? नहीं विभक्ति चिन्ह है। दूसरा, दादी के लिए विभक्ति चिन्ह है। बाजार से दूध पिल्लों की आंखों में डाल रहा था। सब लोगों ने मंटू को बुरा भला। यहाँ पे जिन जिन चिन्हों को मैंने अंडरलाइन किया है, रेखांकित किया है, वही कारक के विभक्ति चिन्ह है। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित समोच्चारित, समोच्चारित यानी जिनका उच्चारण करना एक समान हो, ठीक है, भिन्नार्थक शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए, यानी कि ऐसे शब्द जिनका उच्चारण तो एक समान हो परंतु उनके अर्थ अलग हो। जैसे कि पहला शब्द देखिए, दिन, दिन माने डे, ठीक है, सुबह जो होता है मॉर्निंग डे वो। और दूसरा शब्द है दीन, इसका अर्थ होता है गरीब। तो आप देख सकते हैं इनका उच्चारण तो एक जैसा है लेकिन इनके अर्थ अलग अलग हैं। हमें इनके उच्चारणों को, अर्थों को समझते हुए इनका वाक्य में प्रयोग करना है। तो पहला शब्द है दिन, मैं यहाँ लिखती हूँ दिन, तो हम लिख सकते हैं आज का दिन बहुत खास है। दूसरा शब्द है दीन, तो उसका क्या लिख सकते हैं? हमें दीन दुखियों की मदद करनी चाहिए, दीन दुखियों की मदद करनी चाहिए। दूसरा यहाँ पे देखिए कहाँ, कहा और कहाँ। ये कहा का अर्थ होता है बोलना, तुम क्या कह रहे हो, उसने क्या कहा। और दूसरा शब्द है कहाँ, कहाँ जा रहे हो। ठीक है, एक बोलने के लिए है और दूसरा स्थान के लिए है। तो पहला शब्द लिख सकते हैं कहाँ का, माँ ने माँ ने बाजार जाने को कहा है। दूसरा शब्द है कहाँ, तुम कहाँ गए थे। अच्छा, तीसरा शब्द है आपका दादी और दीदी। इसका अर्थ तो आप जानते ही हैं, दादी यानी हमारी दादी माँ, तो लिख सकते हैं दादी, मेरी दादी मुझे प्यार करती है। दीदी का आप लिख सकते हैं मेरी दीदी बहुत अच्छी है। के बाद का शब्द है बाग, यानी जो उपवन होता है, बगीचा। ठीक है, आप क्या लिख सकते हैं बाग का? बाग में फूल खिले हैं, बाग में फूल खिले हैं। और उसके बाद का शब्द है बाघ। आप लिख सकते हैं बाघ बहुत खतरनाक होते हैं। इसके बाद का शब्द है देखिए कल और काल। ठीक है, कल का आप क्या लिख सकते हैं? कल मैं स्कूल नहीं गया था। और काल का आप क्या लिख सकते हैं? काल किसी का पीछा नहीं छोड़ता। बाहर, बाहर, देखिए बाहर का मतलब होता है आउटसाइड, ठीक है, घर के बाहर। और बाहर मतलब होता है जब खुशियां आई हो, फूल खिले हो, ठीक है, सेम कहते हैं बाहर, बाहर। तुम बाहर जाओ।
और बाहर शब्द का क्या होगा? तुम आए तो बाहर आई। भला, भला यानी अच्छा, ठीक है। ईश्वर सबका भला करे। और भाला, भाला का क्या लिख सकते हैं? सिपाही के हाथ में भाला, सिपाही के हाथ में भाला है। इसके बाद का शब्द है धूल, ठीक है। ये धुल है, धूल नहीं है, धुल है। धुल का अर्थ होता है धुल जाना, ठीक है। बारिश में आता है ना तो जो धुल जाती है उसी को हम कहते हैं। बारिश के आने से छत खुद ही धुल गई। और उसके बाद का जो है वो धूल, धूल ही धूल, आंधी आने से सब जगह धूल भर गया। उसके बाद का शब्द है सुन। सुन यानी सुनना, जरा मेरी बात सुन लो, है ना, जरा मेरी बात सुन लो। और उसके बाद का शब्द क्या है? सुन, सुन पड़ जाना। मैंने ऐसा पीटा कि उसका हाथ सुन पड़ गया है ना। आप लोग कहते हैं ना कई बार बच्चे स्कूल में, ऐसा मारूंगा ना तो सुन पड़ जाएगा। <laughs> या फिर सांप को देखते ही, सांप को देखते ही मोहन सुन पड़ गया। ठीक है, तो यहाँ पर हमने हमारा जो है भाषा बोध वह भी पूरा हो गया। इस वीडियो में हम लोगों ने इस पाठ के सारांश को, इसके लघुत्तरीय, बोधमूलक और भाषा बोध सभी प्रश्नों को कर लिया है, जिससे आपको आपकी पढ़ाई में अवश्य ही मदद मिलेगी, ऐसा मेरा विश्वास है। और अगर वास्तव में इससे आपको मदद मिले, आपको इससे अपनी पढ़ाई को पूरा करने में कुछ लाभ मिले, सहायता मिले, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि जब हम सब मिलकर पढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसी के साथ धन्यवाद।